हेलो फ्रेंड्स, मैं Shikha आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम HONEY CHILLI POTATO बनाएंगे। आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम 2 आलू लेंगे, जिन्हें हमने पहले ही लंबे भाग में काटकर पानी में रख लिया था। अब हम एक कपड़ा लेंगे और आलू को फैलाकर सुखा लेंगे। आलू सूख चुके हैं। अब कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे और गैस को स्लो फ्लेम पर रख देंगे। अब एक बड़े बाउल में इन सारे आलूओं को डालेंगे। अब इसमें 2 टेबलस्पून मैदा, 2 टेबलस्पून अरारोट, स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। अब आलू को ऑयल में डालकर फ्राई कर लेंगे और गैस को हाई फ्लेम पर कर लेंगे। ध्यान रहे, हम आलूओं को हल्का सा ही फ्राई करेंगे क्योंकि हमें इसे 2 बार फ्राई करना है। देखिए, आलू एकदम लाइट फ्राई हो गए हैं। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और इसी तरीके से बाकी आलू को भी फ्राई कर लेंगे। सारे आलू लाइट फ्राई हो चुके हैं। अब इसे ठंडा होने पर दोबारा फ्राई करेंगे। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि आलू Crispy बना रहे। आलू ठंडे हो चुके हैं। अब इन्हें हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। आलू गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए, इस तरीके से सारे आलू को फ्राई कर लेंगे। अब Chilli Potato बनाना शुरू करते हैं। अब एक पैन गरम करेंगे। अब उसमें 2 चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें 7 से 8 बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां, एक बारीक कटा हुआ अदरक और 4 से 5 कटी हुई हरी मिर्च डालकर फ्राई कर लेंगे। अब इसमें 1 चम्मच तेल डालकर हल्का फ्राई कर लेंगे। अब इसमें एक प्याज, जिसे हमने इस तरीके से क्यूब में काट लिया था, एक कटा हुआ शिमला मिर्च डालकर हल्का सा फ्राई कर लेंगे। बस शिमला मिर्च का हल्का गलने तक ही फ्राई करेंगे। अब इसमें 2 tablespoon red chilli sauce, 1.5 tablespoon tomato ketchup, 1 tablespoon soya sauce और आधा टेबलस्पून Vinegar डालकर सॉस को थोड़ा पकने देंगे। अब इसमें फ्राई किए हुए आलू डालकर मिला लेंगे।
अब इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और शहद डालकर अच्छे से मिला लेंगे। HONEY CHILLI POTATO बनकर तैयार है। अब गैस बंद कर देंगे और सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। अब इसे सफ़ेद तिल से गार्निश कर लेंगे। इससे ये काफ़ी सुंदर लगता है। HONEY CHILLI POTATO बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट होते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।